और इसी बीच बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। आपको बता दें कि 20 से 25 दिनों में एसटीईटी का रिजल्ट घोषित किया जाएगा। ये बड़ी और अहम जानकारी। कड़ी निगरानी में परीक्षाओं का आयोजन हुआ है और 20 से 25 दिनों में रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। एसटीईटी की परीक्षा कड़ी सुरक्षा के घेरे में दी गई थी सभी छात्रों के द्वारा और अब 20 से 25 दिनों में इसका रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। कंट्रोल रूम से पकड़े गए 23 नकलची। इसके साथ ही आपको बता दें कि 20 से 25 दिनों में एसटीईटी का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। एसटीईटी की परीक्षा कड़ी सुरक्षा निगरानी में की गई, सीसीटीवी कैमरे लगाए गए, सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए। और आपको बता दें कि इस दौरान कई नकलची भी पुलिस ने पकड़े। ऐसे लोग जो इस एसटीईटी परीक्षा में नकल कर रहे थे, उन 23 अभ्यर्थियों को पकड़ा गया और अब बहुत जल्द यानी कि 20 से 25 दिनों में रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। तो बड़ी जानकारी, वो अभ्यर्थी जिन्होंने एसटीईटी की परीक्षा दी, अब उन्हें बहुत जल्द रिजल्ट का इंतजार है और 20 से 25 दिनों में उनका इंतजार खत्म हो जाएगा क्योंकि एसटीईटी का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। इसके अलावा कंट्रोल रूम से 23 नकलचियों को भी पकड़ा गया।
हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा आयोजित की गई दो दिन की तीन लेवल की परीक्षा का अवसान हो गया है। हालाँकि जिस तरह से बोर्ड के द्वारा स्ट्रेटजी अख्तियार की गई थी उसमें आशातीत सफलता भी बोर्ड को मिली है, क्योंकि जिस तरह से चाहे नकलचियों की बात करें, नकल पर नकेल कसने की बात कहें या फिर परीक्षा में धांधली की बात कहें, तो कहीं न कहीं किसी भी तरह से इस तरह के मामले सामने नहीं आए थे। बोर्ड ने लाइव मॉनिटरिंग करते हुए कुछ मामले भी दर्ज किए थे अनुचित साधन प्रयोग के। पहली परीक्षा की अगर बात करें, पहली परीक्षा में जिस तरह से करीबन 10 मामले जो है वो अनुचित साधन प्रयोग के सामने आए थे। दूसरी परीक्षा जो कि टीजीटी लेवल 2 की परीक्षा थी, उसमें भी इसी तरह का आलम देखा गया था। बोर्ड अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर जगबीर सिंह हमारे साथ है। परीक्षा का अवसान हो चुका है। ये तस्वीरें दिखाना चाहूंगा सबसे पहले कि यहाँ पर जो है जो एम आर सीट्स वो आएंगी, किस तरह से उनको रखा जाएगा, आगे किस तरह की प्रक्रिया अख्तियार की जाएगी, वो तमाम चीजें जानेंगे। सर, सबसे पहले तो एक बड़ा, एक बड़ी चुनौती थी विद्यालय शिक्षा बोर्ड के समक्ष इस तरह की परीक्षा का आयोजन करवाना। लगातार पांचवी मर्तबा आपके कार्यकाल में इस तरह की परीक्षा, तीसरी मर्तबा देखा गया है कि जो परीक्षा थी वो गृह जिलों में संचालित करवाई गई है। बच्चों के लिए राहत की बात थी, सुकून की बात थी। बोर्ड को कितनी मुश्किलात पेश आई?
हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की HTET परीक्षा में वो भी विशेषकर गृह जिले में करवाना और कोरोना की परिस्थिति में कराना एक हम सब के लिए चुनौती थी, लेकिन हमारे बोर्ड के अधिकारी कर्मचारियों ने सबने मिलकर के इस चुनौती को स्वीकार किया और इसमें हम सफल भी हुए।
अभी फिलहाल किस तरह से ओएमआर सीट्स आएंगी, ओएमआर सीट्स को किस तरह से प्रिजर्व किया जाएगा, कैसे जो परिणाम की प्रक्रिया उसको पूर्ण किया जाएगा सर?
पहले 17 और 18 तारीख को पुलिस की अभिरक्षा में ट्रेजरी में सभी प्रश्न पत्रों को भेजा गया।
जी।
अब वहाँ से ओएमआर सीट भी रात को ही, जो 18 तारीख को हुई थी उसकी रात को ही आई और 11:30 बजे तक सभी जिलों से पुलिस की अभिरक्षा में आकर के कंट्रोल रूम में रखी गई। वो सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में है और वीडियोग्राफी करते हुए ही वो आई। सब हमारे जो कर्मचारी उनको लेने के लिए गए हुए थे, प्रत्येक जिले से लाइव लोकेशन डालते हुए आए, रास्ते में कहीं नहीं रुके, अनकट चलते रहे हो।
परिणाम अब तैयार किया जाएगा, वो किन चरणों से गुजरेगा? पहले भी हमने देखा था ओएमआर सीट्स की स्कैनिंग, उसके बाद जो शिकायतें थी या किसी तरह के कोई सुझाव वो आमंत्रित किए जाते हैं, कोई अगर किसी तरह की कोई क्वेरी है तो उसको लिया जाता है, क्या क्या प्रक्रिया रहेगी सर?
आज रात तक सभी जिलों से पुलिस की अभिरक्षा में सभी ओएमआर सीट आ जाएंगी। हमारे बोर्ड के अधिकारी कर्मचारी जिनकी ड्यूटी लगाई गई है वो उनको लेके हुए सील बंद कमरे में रखते हैं। कल से उन ओएमआर सीट की सबकी आयरिस स्कैनिंग की जाएगी सबसे पहले, फिर उसके बाद आज रात को सब ओएमआर सीट आ जाएंगी। कल प्रातःकाल 9 बजे से जो 1,87,951 बच्चों ने परीक्षा की है, लगभग 10% अनुपस्थित उसमें रहे हैं, उन सब सीट की आईसीआर की जाएगी। उसके पहले फिर स्कैनिंग की जाएगी। पहले आईसीआर होगी, फिर एक फर्म उनकी स्कैनिंग करेगी, फिर दूसरी फर्म स्कैनिंग करेगी और फिर तीसरी फर्म उनका मिसमैच निकाल करके देगी। उसके बाद परीक्षा परिणाम तैयार होगा। लेकिन उससे पहले आज रात तक या कल सुबह तक सबकी answer key डाल दी जाएगी।
answer key डालने के बाद अगर कहीं उत्तर जो है मिसमैच होते हैं तो निश्चित तौर पर उसको लेकर भी कहीं ना कहीं वो है, उनको दुरुस्त करवाया जाएगा सर, मान सकते हैं।
प्रत्येक परीक्षार्थी का अधिकार है, यदि उसको लगता है कि मैंने जो उत्तर दिया मेरा ठीक है और बोर्ड ने जो बताया गलत है, तो उसके लिए 20 तारीख से लेकर 24 तारीख तक उनकी आपत्तियां मांगी गई हैं। लेकिन शर्त एक रखी है कि प्रत्येक पर्सन जो आपत्ति दे रहे हैं आप 1000 रुपये उसको एडवांस जमा कराने होंगे। यदि उसकी आपत्ति सही पाई जाती है तो उसके 1000 रुपये वापस कर दिए जाएंगे। तो इस प्रकार जो हमारी जो टीम है, एक्सपर्ट की टीम, उनकी आपत्तियों का एक हफ्ते के अंदर उनका ठीक करेगी और उसके बाद ओएमआर सीट का असली ओएमआर सीट डाल दी जाएगी।
ओएमआर सीट डाली जाएंगी। अगर कोई भी कोई answer key डालने के बाद अगर कोई विद्यार्थी ओएमआर सीट जो चाहता है तो उसको कैसे क्या वो ले सकता है सर?
ओएमआर सीट की मतलब answer key, प्रत्येक विद्यार्थी जब हम अपनी ओएमआर शीट डाल देंगे, कल से ही सौ रुपये दे करके अपनी ओएमआर शीट ले सकता है। बोर्ड की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई करते हुए उसको ऑनलाइन ओएमआर शीट मिलेगी।
परिणाम कब तक संभावित है सर? कब तक माना जाए कि विद्यालय शिक्षा बोर्ड की, क्योंकि 35 दिन का समय जो है बहुत बेहद कम होता है, कम से कम 75 से 80 दिन लगते हैं, अढ़ाई महीने का जो है टाइम उससे ज़्यादा लग जाता है जब ये पूरी प्रक्रिया पूरी की जाती है सर। लेकिन अब तो 35 दिन के अंदर जो है परीक्षा भी करवाई गई है, आवेदन भी मांगे गए थे, तमाम प्रक्रियाएं, तमाम औपचारिकताएं निभाई गई थी, तो क्या माना जाए परीक्षा परिणाम भी क्या इसी तरह से जल्दबाजी में?
नहीं, जल्दबाजी नहीं है। बोर्ड के अधिकारी कर्मचारी हमें दिन रात लगे रहे हैं और 35 दिन में बोर्ड ने ये सफलतम काम किया है कि भी 35 दिन में अपनी परीक्षा संपन्न करा दी है। और सामान्यतः परीक्षा परिणाम देने में महीना डेढ़ महीना लगता है, लेकिन हमारा प्रयास है 20 से 25 दिन के बीच में हम परीक्षा परिणाम भी घोषित कर देंगे।
चलिए, बेहद शुक्रिया सर इंडिया न्यूज से बात करने के लिए। बोर्ड अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर जगबीर सिंह, जिनका साफ तौर पर कहना है कि पहले ओएमआर सीट सब आनी शुरू होंगी। आप देख पाएंगे तस्वीरें, यहाँ पर ये तमाम अधिकारी कर्मचारियों का अमला इसी चीज के लिए जुटाया गया है, जो कि यहाँ पर ओएमआर सीट्स जो आएंगी उनकी एंट्री करेंगे, उनका इंदराज करेंगे, उसके बाद उनको एक तरह से स्ट्रॉन्ग रूम में ले जाया जाएगा। बाकायदा सीसीटीवी कैमरों की निगरानी में, लाइव निगरानी में उनको भी रखा जाएगा, आईसीआर की जाएगी, उसके बाद स्कैनिंग की जाएगी और स्कैनिंग के बाद की अगर प्रक्रिया की बात की जाए, जो आपत्ति आमंत्रित की जाएंगी, कोई अगर आपत्ति दर्ज करवाता है किसी प्रश्न को लेकर, किसी तरह की कोई क्यूरी है, तो कहीं ना कहीं एक हजार रुपये एक प्रश्न के हिसाब से उसको पहले दे होंगे, पहले जमा करवाने होंगे। अगर उसका उत्तर सही मिलता है, उसके अकॉर्डिंग मिलता है, तो उसके पैसे रिफंड भी होंगे, वापस भी होंगे। बहरहाल ये तो तमाम जो है प्रक्रियाएं हैं, उनको बोर्ड के द्वारा उनका निर्वहन किया जाएगा। लेकिन विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अधिकारियों का सीधे तौर पर दावा है कि जल्द से जल्द परीक्षा परिणाम भी जारी किया जाएगा। bhiwani से रवि जांग।